आप सब आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था कि SEBI का एक एग्ज़ाम है जो एन I S M conduct करती है, जो इन्वेस्टर सर्टिफिकेशन एग्जामिनेशन है, जो free Of Cost आप एग्ज़ाम को जो है वो दे सकते हो और सर्टिफिकेट आपको मिल सकता है। सर्टिफिकेट की वैलिडिटी जो होती है वो दो साल की होती है, टू इयर्स की होती है, ठीक है। जिस दिन एग्ज़ाम दोगे आपका रिजल्ट जो आएगा तो आ, उसके बेस पे टू इयर्स का उसमें वैलिडिटी होता है सर्टिफिकेट का। क्यों करना चाहिए इसको? तो देखो, अगर मार्केट से या फाइनेंस से रिलेटेड आपको बेसिक नॉलेज चाहिए तो आपको ये करना चाहिए, ठीक है, करना चाहिए आपको, इसकी तैयारी करनी चाहिए, एग्ज़ाम देना चाहिए आपको। कौन-कौन दे सकते हैं? तो मैं कहूँगा कि 15 ईयर से 70 ईयर तक के भी जो लोग हैं उनको देना चाहिए ये एग्ज़ाम, क्योंकि इसमें फाइनेंस से रिलेटेड बेसिक नॉलेज है, बहुत अच्छा नॉलेज है और आप ये एग्ज़ाम दे सकते हो और बहुत ही अच्छे तरीके से दे सकते हो। बट ये भी ध्यान रखना कि 15 इयर्स का ये मतलब नहीं है कि आप उसमें ट्रेड कर, करने लगो, है ना। ये नॉलेज की बात हो रही है, मैं नॉलेज की बात कर, कर रहा हूँ। इसको नॉलेज, इसका नॉलेज सभी ले सकते हैं। तो इसमें 50 क्वेश्चंस होते हैं, 1 मार्क्स के होते हैं और इस एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। एन I S M 8 का जो मैंने बताया आप लोगों को, उसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, बट इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। मोड ऑफ एग्जामिनेशन की अगर हम लोग बात करें तो वो ऑनलाइन होता है और आप अपने घर पे भी आराम से इसको घर से भी बैठे-बैठे दे सकते हो इस एग्ज़ाम को। आप लोग अगर आ, बुक आप लोगों को चाहिए होगा या मटेरियल चाहिए होगा तो वो मैं प्रोवाइड कर दूंगा और आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो वहाँ से भी आप उसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। खुद को रजिस्टर करने के लिए आपको, जैसा कि मैंने एन I S M में रजिस्टर करने के लिए बताया था, आ, वो सारे ही डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, आ, अपना एड्रेस, पैन कार्ड, ये सारी चीज़ें लगेंगी आपको खुद को इसमें रजिस्टर करने के लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। एग्ज़ाम हम लोगों ने देख लिया, वर्कबुक की बात हम लोगों ने कर ली और मैं आप लोगों को इसमें एम सी क्यूज़ भी प्रोवाइड करूँगा और किस तरह एग्ज़ाम होता है वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखोगे, जब आप रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो आपको अपने डिटेल यहाँ पे डालना होगा। ईमेल आईडी आपका यहाँ डालना है और पासवर्ड यहाँ होगा, और आपने अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो न्यू अकाउंट जो है यहाँ से रजिस्टर कर सकते हो।
रजिस्टर करने के बाद होम पेज कुछ ऐसा होगा आपका, ये होम होगा, इसके ऊपर आपका नाम होगा और ये जो है कुछ डिटेल्स है यहाँ पे। प्रैक्टिस एग्ज़ाम है, अवेलेबल एग्ज़ाम कौन कौन से है, इनकम्प्लीट जो जो आप एग्ज़ाम देना चाहते हो बट दिया नहीं है तो इनकम्प्लीट है वो होगा, एग्जामिनेशन रिजल्ट होगा, एनरोलमेंट होगा और माय एग्जामिनेशन होगा। ये सारे डिटेल्स यहाँ पे होंगे। जो भी आप क्लिक करोगे यहाँ इस साइड जैसे यहाँ देख रहे हो ये आपका आ जाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो जब आप एनरोलमेंट में जाओगे तो यहाँ देखोगे बहुत सारे एग्ज़ाम्स हैं। यहाँ आपको ये जो है enrolment for SEBI investor certification examination, इसको आपको क्लिक करना है। इसको क्लिक करोगे उसके बाद आपके डिटेल्स इस तरह से यहाँ पे आ जाएंगे। ये देखोगे SEBI investor certification examination है, इसको क्लिक करोगे यहाँ प्रोसीड टू टेस्टिंग सेंटर्स जाओगे, वहाँ पे डेट डालना होगा और ऑनलाइन डालना होगा कि जो सेंटर है आपका टेस्टिंग सेंटर वो ऑनलाइन ही होगा। और फिर डेट चूज़ करोगे, एक से दो दिन का आपको डेट मिलेगा। मान लो आज अगर आप कर रहे हो तो आपको, मान लो आज दस तारीख है तो आपको बारह को एग्ज़ाम देने को मिलेगा और आपको एक दिन पहले आपको आईडी और पासवर्ड दे दिया जाएगा, लॉगिन लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा ईमेल पे, तो वहाँ से आप एग्ज़ाम दे सकते हो। जब एग्ज़ाम दोगे आप तो कुछ इस तरह का वहाँ पे दिखेगा आपको डिटेल, इस तरह का क्वेश्चंस इस टाइप में होंगे, ए बी सी डी रहेगा और टाइमिंग यहाँ पर हो, होगी आपके एग्ज़ाम की और ये क्वेश्चंस होंगे, फिफ्टी क्वेश्चंस हैं, आंसर करोगे उसके बाद यहाँ सबमिट करोगे जैसा कि दिख रहा है, तो फिर आपका आगे रिजल्ट सेम डे मिल जाता है। ठीक है, तो ये ही डिटेल है और क्वेश्चन जो है आपको मैं क्वेश्चन बाद में प्रोवाइड करूँगा, क्वेश्चन इसके बाद होगा क्योंकि ये आ, थोड़ा लंबा हो जाएगा और प्रोसेस हमारा प्रॉपर उसमें क्वेश्चन एमसीक्यू ही रहेंगे। मैं आप लोगों को डिटेल में उसको बताऊंगा, तो जल्दी जल्दी रिस्पांस दो अच्छे से और कोई भी डाउट हो तो कमेंट आप लोग ज़रूर करो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हाँ, यहाँ ये भी ध्यान आप लोग रखना कि एग्ज़ाम जब दोगे आंसर जब आप क्लिक करोगे तो उसका कलर इस कलर का हो जाएगा। ठीक है, सेम इसी तरह फॉर्मेट रहेगा। अब आप लोगों को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करो। और देखो इस तरह के एग्ज़ाम आपको देने चाहिए, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें इसमें आप लोग देखोगे, सीखोगे, समझोगे। तो मैं आप लोगों से ज़रूर मैं आप लोगों को ज़रूर सजेस्ट करूँगा कि आप लोग ये एग्ज़ाम दो ज़रूर। तो चलो आ, फिर भी कोई डाउट रहे तो मिलते हैं, आप लोग डाउट को कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आप लोगों की हेल्प ज़रूर करूँगा। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।